Good evening everyone. आज हम लोग देखने वाले हैं अलग अलग स्टेट की गवर्नमेंट स्कीम्स को जो कि 2022 में शुरू हुई थी और आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इनसे प्रश्न बनते रहते हैं। आइए शुरू करते हैं। Which state government launched Amlan programme to reduce anaemia? किस राज्य की सरकार ने अनीमिया को कम करने के लिए अमलन कार्यक्रम शुरू किया है? Option A Uttarakhand, option B Orissa, option C Uttar Pradesh या ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन बी उड़ीसा। अमलन प्रोग्राम की जो फुल फॉर्म है अनीमिया मुक्त लक्ष्य अभियान, launched by Odisha government. It is also called lack of blood, यानी इसे रक्त की कमी भी कहा जाता है। Anaemia is a medical condition that happens when the body lacks sufficient red blood cells और हीमोग्लोबिन। जब हमारे रक्त में लाल रक्त कणिकाओं की या हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो उसे अनीमिया कहा जाता है। Which state government launched Lakhpati Didi Yojana? Lakhpati Didi Yojana किस राज्य सरकार ने प्रारंभ की है? Option A Uttarakhand, option B Orissa, option C Uttar Pradesh या मध्य प्रदेश। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य की सरकार ने इस योजना को शुरू किया है। इसका जो एम है to make 1.25 lakh women lakhpati, यानी 1.25 लाख महिलाओं को लखपति बनाना। इसमें महिलाओं को 5 लाख रुपए तक का लोन भी दिया जाएगा। और जो सिलेक्टेड ग्रुप इसमें लिए गए हैं सेल्फ हेल्प ग्रुप्स, यानी कि स्वयं सहायक समूह। Which state government has launched Himcat scheme to help farmers? किस राज्य की सरकार ने किसानों की सहायता के लिए हिमकैट योजना लागू की है? Option A Madhya Pradesh, B Orissa, C Uttar Pradesh या डी हिमाचल प्रदेश। इसका जो सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। किसानों के लिए ये स्कीम शुरू की गई है। देखते हैं इस स्कीम में क्या है। This is launched by Himachal Pradesh government. Aim to provide end to end connectivity इसमें दी जाएगी to fields for better irrigation, यानी बेहतर सिंचाई के लिए, वाटर कंजर्वेशन यानी जल के संरक्षण के लिए, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन यानी कि कृषि फसलों की विविधता के लिए, यानी असल अलग अलग फसलें एक साथ उगाई जा सकें, and integrated farming. Integrated farming यानी एकीकृत कृषि भी हम इससे हम समझ सकते हैं कि जब अलग अलग फसलों को एक साथ उगाया जाता है किसी विशेष तरीके से तो उसे इंटीग्रेटेड फार्मिंग कहा जाता है।
Which is the only state to achieve Jal Jeevan Mission target for 2022? Jal Jeevan Mission के 2022 के लक्ष्य को पाने वाला एकमात्र राज्य कौन सा बना है? Option A Madhya Pradesh, B Orissa, C Uttar Pradesh या डी तमिलनाडु। इसका जो सही उत्तर रहने वाला है option D Tamil Nadu. Tamil Nadu is the only state which achieved this target for 2022. Jal Jeevan Mission is a flagship program of the government of India launched in 2019. इसको आप याद रखेंगे। जल जीवन मिशन जो कार्यक्रम है इसको 2019 में शुरू किया गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा to provide functional household tap connections. Functional household tap connection जो आप देख सकते हैं ये प्रदान करने के लिए to every rural household in the country by 2024, यानी 2024 तक हर घर में जल की आपूर्ति पहुंचाने के लिए। Which state government has started Chhata Yojana? Chhata Yojana किस राज्य ने शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, B Orissa, C Uttar Pradesh या ऑप्शन डी तमिलनाडु। इसका जो सही उत्तर रहने वाला है option B Orissa. Chhata scheme is community harnessing and harvesting rain water artificially from terrace to aquifer. यानी कि ये जो छठा स्कीम है इसमें बारिश का जो पानी है उसको छत पे स्टोर करके और वहाँ से डायरेक्टली उसको एक्विफायर तक ले जाना, यानी कि उसको अपने यूज़ में लाने के लिए ये स्कीम जो है शुरू की गई है जल की कमी की आपूर्ति के लिए। इसको 5 साल के लिए इम्प्लीमेंट किया गया है। इसका जो एम है रेन वाटर कंजर्वेशन, यानी बारिश का जो जल है उसका संरक्षण। उड़ीसा के जो वर्तमान सीएम हैं श्री नवीन पटनायक जी, ये भी आप याद रख सकते हैं। Which state government has started Aasra pension scheme for poor? गरीबों के लिए आसरा पेंशन स्कीम लागू करने वाला राज्य कौन सा बन गया है? Option A Telangana, B Orissa, C Uttar Pradesh या डी तमिलनाडु। सही उत्तर है ऑप्शन ए तेलंगाना। तेलंगाना राज्य ने आसरा पेंशन स्कीम शुरू की है। किन के लिए इसने शुरू की है? For socio economic weaker section, यानी कि जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़ा वर्ग है, जैसे गरीब हो गए या पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ जो होते हैं, विडोज़ हैं और वृद्ध लोग हैं, ऐसे लोगों के लिए ये शुरू की गई है। जो वर्तमान में सीएम है Shri Kalvakuntla Chandrashekar Rao. Which state government has started Pudhumai Penn scheme? Pudhumai Penn योजना किस राज्य ने शुरू की है? Option A Maharashtra, B Assam, C Madhya Pradesh या डी तमिलनाडु। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस प्रश्न का सही उत्तर है option D Tamil Nadu. Tamil Nadu government ने यह स्कीम शुरू की है। Government will provide ₹1000 per month financial assistance to girl students, यानी कि जो बालिका विद्यार्थी हैं उन्हें पढ़ाई में हेल्प करने के लिए गवर्नमेंट 1000 रुपये प्रति महीने उन्हें सहायता प्रदान करेगी। Scheme is launched by Tamil Nadu CM MK Stalin.
जो मुख्यमंत्री हैं एम.के. स्टालिन जी ने इसको शुरू किया है। Amount will directly transfer to students bank account, direct student के बैंक अकाउंट में पैसे भेजे जाएंगे। Which state government has launched Kaushalya Matritva Yojana? Kaushalya Matritva Yojana लागू करने वाला स्टेट कौन सा है? ऑप्शन ए है गुजरात, ऑप्शन बी है मध्य प्रदेश, ऑप्शन सी है आंध्र प्रदेश या ऑप्शन डी है छत्तीसगढ़। इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी छत्तीसगढ़। कौशल्या मातृत्व योजना को छत्तीसगढ़ ने प्रारंभ किया है। इसमें government will provide ₹5000 to women on birth of second culture, यानी कि दूसरी बार यदि लड़की पैदा होती है तो 5000 रुपये सहायता दी जाएगी। Scheme is launched by CM Bhupesh Baghel on March 7, 2022। यानी जो ये स्कीम है इसको मार्च में यूज़ किया गया है मुख्यमंत्री जो छत्तीसगढ़ के हैं भूपेश बघेल जी के द्वारा। इसका जो लक्ष्य है एम सेफ मदरहुड यानी कि सुरक्षित मातृत्व and help in upbringing of child, और उस बच्ची के लालन पालन में सहायता करना। Which state government has launched Him Prahari Yojana? Him Prahari Yojana को लागू करने वाला स्टेट कौन सा है? Option A Sikkim, B Uttarakhand, C Arunachal Pradesh या डी छत्तीसगढ़। सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन बी उत्तराखंड। इस योजना को हिम प्रहरी से हम समझ सकते हैं हिमालयी क्षेत्रों के प्रहरी। With cooperation of union government यानी केंद्र सरकार की सहायता से इस स्कीम को शुरू किया गया है। Scheme is meant for ex serviceman, ये हम याद रखेंगे की पॉइंट, यानी भूतपूर्व सैनिक एंड यंगस्टर यानी जो युवा हैं राज्य के उनको इस स्कीम में भर्ती किया गया है। इसका जो एम रहने वाला है to stop migration from border district of UK, यानी उत्तराखंड के जो सीमांत जिले हैं वहाँ से पलायन की, माइग्रेशन की जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो, उसके लिए इसे स्टार्ट किया गया है। Which state or union territory government has started village defence guard scheme? किस राज्य सरकार ने ग्राम रक्षा गार्ड योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, option C Jammu Kashmir या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। सही उत्तर रहने वाला है option C Jammu Kashmir. Village defence guard formerly known as village defence committee, इन्हें पहले विलेज डिफेंस कमेटी यानी VDC भी कहा जाता था। VDC were set up in mid 1990s as a local force against militant attacks, यानी कि आतंकी हमलों के अगेंस्ट जो स्थानीय लोग हैं उनका जब सहायता उनकी ली गई तो उन्हें इस तरीके से ट्रेन किया गया कि आतंकी हमलों से सुरक्षा हो सके, तो इसके लिए VDC को बनाया गया था। अभी इन्हें एक नया रूप दे दिया गया है। Given training by the Indian army and the police, अब इन्हें इंडियन आर्मी और पुलिस के द्वारा ट्रेन किया जाता है। वर्तमान में जो जम्मू एंड कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नमेंट हैं मनोज सिन्हा जी, ये भी आप याद रख सकते हैं।
Which state government has launched Kashi Yatra Yojana? किस राज्य सरकार ने काशी यात्रा योजना लागू की है? काशी यात्रा योजना जो लागू की है, option A Uttar Pradesh, B Karnataka, C Arunachal Pradesh या डी मध्य प्रदेश। सही उत्तर है बी कर्नाटका। कर्नाटका राज्य की सरकार ने इसे प्रारंभ किया है। ये एक सब्सिडी स्कीम है। ₹5,000 as subsidy will provide to each pilgrims, यानी कि जो तीर्थयात्री हैं प्रत्येक तीर्थयात्री को 5,000 रुपये सब्सिडी प्रदान की जाएगी। जो मुख्यमंत्री हैं बासवराज बोम्मई, उनके द्वारा इसको शुरू भी किया गया है। Applicants must be at least 18 years of age. इसके लिए जो पात्र होंगे लोग, 18 वर्ष उनकी आयु होना जरूरी है। Which state government has launch CM breakfast scheme? मुख्यमंत्री नाश्ता योजना किस राज्य ने शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, B Tamil Nadu, C Himachal या डी मध्य प्रदेश। सही उत्तर इसका होने वाला है option B Tamil Nadu. Tamil Nadu government ने इसको शुरू किया है। इसका जो लक्ष्य है, aim to provide healthy breakfast for government primary school, यानी कि मिड डे मील की स्कीम तो पहले से स्कूल्स में चल रही है जिसमें कि दोपहर का भोजन दिया जाता है। तमिलनाडु गवर्नमेंट ने इसमें नाश्ते को भी ऐड कर दिया है। ऑलमोस्ट 1 लाख स्टूडेंट्स, 1 लाख छात्र will be benefited and 1544 GPS, 1544 government primary school इसमें कवर किए जाएंगे। Which state UT government has started mission Kushal Karmi? किस राज्य सरकार ने मिशन कुशल कर्मी को शुरू किया है? Option A Manipur, option B Delhi, option C Ladakh या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। किस राज्य की सरकार ने इसको लागू किया है? सही उत्तर है ऑप्शन बी दिल्ली। मिशन कुशल कर्मी जो प्रोग्राम है, जो हमारे कंस्ट्रक्शन में मजदूर लगे होते हैं या कर्मचारी जो लगे होते हैं कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, जैसे कोई पुल बनाना है या कोई बिल्डिंग बनानी है, इस तरीके के कंस्ट्रक्शन में, तो उनकी एबिलिटीज़ में, उनकी योग्यताओं में सुधार लाने के लिए, उन्हें नई नई कंस्ट्रक्शन की तकनीकें बताने के लिए इसको प्रारंभ किया गया है। Manish Sisodia, the deputy chief minister of Delhi, has started this scheme to help construction workers to improve their abilities and skills. Manish Sisodia जो कि डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के, उन्होंने इसे शुरू किया है। Which state government has started family doctor programme? किस राज्य की सरकार ने फैमिली डॉक्टर कार्यक्रम को शुरू किया है? Option A Andhra Pradesh, B Tripura, C Jammu Kashmir और डी मध्य प्रदेश। सही उत्तर जो इसका रहने वाला है option A Andhra Pradesh.
Family doctor programme जो है ये स्वास्थ्य से संबंधित एक कार्यक्रम है। Scheme launched at village level, इसको ग्रामीण स्तर पर शुरू किया गया है। इसके अंदर 2 PHC यानी प्राइमरी हेल्थ सेंटर, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, 2 प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र प्रत्येक मंडल के लिए एंड 2 डॉक्टर्स, 2 डॉक्टर्स प्रत्येक PHC के लिए होंगे। Launched by Andhra Pradesh CM Jagan Mohan Reddy ji के द्वारा इसे शुरू किया गया है। Aim to improve health facilities in rural areas, यानी ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य की जो सुविधाएं हैं उसमें बेहतरी लाने के लिए इसको शुरू किया गया है। Which state government has started नारी को नमन योजना? किस राज्य सरकार ने नारी को नमन योजना शुरू की है? Option A Himachal Pradesh, option B Uttarakhand, option C Gujarat या ऑप्शन डी असम। सही उत्तर क्या रहने वाला है इसका? Option A Himachal Pradesh. क्या है नारी यमन योजना हम जानेंगे। This scheme will provide 50% concession on bus fare, यानी 50% जो है बस के किराए में छूट महिलाओं को दी जाएगी कहीं भी अगर वो ट्रैवल करती हैं हिमाचल प्रदेश के अंदर। It will increase contribution of women in every sector, यानी महिलाओं की जो भागीदारी प्रत्येक क्षेत्र में है वो इस स्कीम के जरिए बढ़ेगी, ऐसा माना जा रहा है। Governor of Himachal Pradesh Rajendra Vishwanath Arlekar, जो गवर्नर हैं हिमाचल प्रदेश के राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर जी हैं। Which state UT government has started मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प? किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना शुरू की है? Option A Nagaland, option B Delhi, option C Tripura या डी असम। सही उत्तर क्या रहने वाला है? Option C Tripura. Special scheme for 7,000 tea garden workers, 85 crore allotted for implementation, यानी ये एक विशेष स्कीम है। 7,000 जो चाय बागान के कर्मी हैं त्रिपुरा में और 85 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है बजट में। Scheme would ensure housing, ration and financial support to tea gardens, यानी जो टी गार्डन के श्रमिक हैं उन्हें घर, राशन और आर्थिक सहायता देने की बात भी इसमें की गई है। सीएम जो त्रिपुरा के कैपिटल जो है वो है अगरतला और जो सीएम वर्तमान में है Shri Biplab Kumar Deb. Which state government has started Ladli Lakshmi Yojana 2.0? किस राज्य सरकार ने लाडली लक्ष्मी योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, option C Jammu and Kashmir या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। सही उत्तर क्या रहने वाला है हमारा?
Ladli Lakshmi Yojana, option A Madhya Pradesh. Launched by CM Shivraj Singh Chauhan, aim to improve health and educational facilities and sex ratio of girls, 25,000 to girls college admission. यानी कि इसको जो है सीएम शिवराज सिंह चौहान, जैसा कि आप तस्वीर में देख सकते हैं, उन्होंने शुरू किया है। इसका जो एम है वो वहाँ की हेल्थ और एजुकेशनल फैसिलिटीज़ में इम्प्रूव करना, शैक्षिक सुविधाओं में, और सेक्स रेशो जो कि बहुत कम है मध्य प्रदेश का, उसको बढ़ाना है। 25,000 रुपये हर लड़की को कॉलेज एडमिशन पर दिए जाएंगे और अगर आईआईएम या आईआईटी में लड़की का सिलेक्शन होता है तो मध्य प्रदेश सरकार पूरे पैसे वहां पर पे करेगी। Which state government has started Friends of Library scheme to promote reading? Reading को प्रमोट करने के लिए किस राज्य ने फ्रेंड्स ऑफ लाइब्रेरी स्कीम शुरू की है? Option A Uttar Pradesh, option B Delhi, option C Tamil Nadu या डी हिमाचल प्रदेश। सही उत्तर रहने वाला है option C Tamil Nadu. Tamil Nadu government started this scheme. Books will directly given to those who unable to visit library. यानी कि किताबें डायरेक्ट उन लोगों तक पहुंचाई जाएंगी जो लाइब्रेरी नहीं आ सकते किसी भी कारण से। ऑप्शन जैसे हम देख पा रहे हैं कि तमिलनाडु गवर्नमेंट ने इस बारे में डिसीजन लिया है, किन्हें देखते हुए? Senior citizen, person with disabilities, kids, hospital in patients. यानी कि जो लोग अभी पेशेंट हैं हॉस्पिटल में या जो किसी डिसेबिलिटी से परेशान हैं या जो वृद्ध लोग हैं नहीं लाइब्रेरी आ सकते, तो उन तक किताबें इसमें पहुंचाई जाएंगी। Aim to promote a knowledge based society, यानी एक ज्ञान आधारित समाज का निर्माण करना ही इसका लक्ष्य है। मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना has been launched in which state? किस राज्य ने मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना को शुरू किया है? Option A Madhya Pradesh, B Goa, C Gujarat या डी यूपी। इसका जो सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन सी गुजरात। गुजरात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस स्कीम को लॉन्च किया गया है, इंपॉर्टेंट रहने वाली है। Aim to provide nutritional food to women during her pregnancy, यानी गर्भावस्था के दौरान महिला को न्यूट्रिशनल फूड मिले, उसके पोषण स्तर में सुधार हो, यही इसका लक्ष्य है। First seminar of Agni Tatva campaign under Life Mission held in which of the following city? Life campaign जिसकी फुल फॉर्म है लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, ये किस शहर में इसकी पहली सेमिनार हुई? Option A Bhopal, B Leh, C Srinagar या डी दिल्ली। सही उत्तर रहने वाला है option B Leh.
क्या है अग्नि तत्व, हम देखते हैं। अग्नि तत्व is one of the 5 elements of पंच महाभूत, यानी कि 5 महाभूत तत्व जिनसे मिलकर धरती, हमारा शरीर, ये सारी चीजें बनी हैं जो कि माना जाता है, उन्हीं में से एक होता है अग्नि तत्व। तो ये जो लाइफ इनिशिएटिव है इसको पीएम मोदी ने शुरू किया था COP26 के टाइम पे ग्लासगो में। Who has launched We Care initiative recently? हाल ही में we care initiative किसने लॉन्च किया है? Option A PM Modi, B Manoj Sinha, C VK Saxena और डी अमित शाह। सही उत्तर इसका रहने वाला है सी वीके सक्सेना। कौन है वीके सक्सेना? ये दिल्ली में वर्तमान लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं और इसका जो लक्ष्य है, जो एम है इस स्कीम का, spread awareness about various scheme of Delhi police. Delhi police की जो विभिन्न योजनाएं हैं उनके बारे में लोगों को अवेयर करना। Who has launched property tax amnesty scheme Samriddhi 22-23, यानी 2022-2023 में जो टैक्स रिलेटेड समृद्धि योजना है इसको किसने शुरू किया है? Option A Nirmala Sitharaman, B VK Saxena, C PM Modi या डी होम मिनिस्टर अमित शाह। यहाँ पर भी सही उत्तर रहने वाला है वीके सक्सेना, जो कि दिल्ली के लेफ्टिनेंट जनरल हैं। Which state government launched Har Ghar Ganga Jal project to provide Ganga water? किस राज्य सरकार ने हर घर गंगा जल कार्यक्रम को शुरू किया है प्रत्येक घर में गंगा जल पहुंचाने के लिए? Option A Madhya Pradesh, B Delhi, C Bihar या डी उत्तर प्रदेश। सही उत्तर क्या रहने वाला है इसका? ऑप्शन सी, बिहार राज्य ने ये इनिशिएटिव शुरू किया है। जैसा कि हम देख सकते हैं, it is a unique initiative to provide Ganga water on tap, यानी नल तक गंगा का जल पहुंचे उन क्षेत्रों में जहां पर पानी की कमी है। चीफ मिनिस्टर कौन है बिहार के? नीतीश कुमार। ये आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि किस तरह पानी को एक जगह पे नदी से लाकर स्टोर किया जा रहा है और यहाँ से इनको पंप के माध्यम से विभिन्न क्षेत्रों में पहुंचाया जा रहा है। Which state or UT government has launched eggs and milk scheme for Anganwadi children? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने अंडे और दूध योजना आंगनवाड़ी बच्चों के लिए शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, C Kerala या डी मिजोरम। सही उत्तर क्या रहने वाला है? Option C Kerala. 125 ml milk every child 2 days a week, total 44 weeks, यानी हफ्ते में 2 दिन 125 ml दूध बच्चों को दिया जाएगा 44 हफ्तों तक। An egg twice a week, एक अंडा हफ्ते में 2 बार। Launched by CM Pinarayi Vijayan to improve their nutritional level, यानी कि उनका जो पोषण स्तर है उसमें सुधार लाना इसका एम है। Which state government has started CM Mitan scheme? किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की है?
Option A Madhya Pradesh, option B Chhattisgarh, option C Karnataka और ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। इसका जो सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन बी छत्तीसगढ़। देख सकते हैं हम। Under this scheme public service will provide at door step, यानी कि जो पब्लिक सर्विसेज हैं वो लोगों के घरों तक पहुंचाई जाएंगी। कौन सी सर्विसेज? जैसे बर्थ सर्टिफिकेट बनाना, जैसे जन्म प्रमाण पत्र बनाना, मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना, इस तरीके के certificates. Launched by CM Bhupesh Baghel. It is a G2C scheme. अच्छा, ये G2C scheme क्या होती है? ये होती है गवर्नमेंट टू सिटीजन, यानी सरकार से सीधा नागरिकों को योजना पहुंचाई जाएगी। Which state government has launched Orunodoi 2.0 scheme? Orunodoi 2.0 scheme किस राज्य ने शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, B Assam, C Jammu Kashmir या डी यूपी। तो असम ने ये योजना शुरू की है। फाइनेंशियल हेल्प स्कीम है for financially vulnerable families across the state. जो फाइनेंशियली कमजोर जो परिवार हैं राज्य के, उनके लिए। Launched by CM Himanta Biswa. One of 18 flagship scheme of the state. राज्य की 18 जो फ्लैगशिप स्कीम है उनमें से ये एक है। Benefit 17 lakh women, 1250 rupees per women by DBT। DBT से ट्रांसफर किए जाएंगे महिलाओं को, और ये इस स्कीम का 2.0 वर्जन है। <clears throat> Transgender also included in 2.0। ये जो 2.0 स्कीम है इसमें इस बार ट्रांसजेंडर्स को भी इंक्लूड कर लिया गया है। Which state government has launch CM Udiyaman Khiladi Unnayan Yojana? किस राज्य सरकार ने सीएम उदीयमान खिलाड़ी योजना शुरू की है? Option A Himachal Pradesh, option B Goa, option C Uttarakhand या ऑप्शन डी यूपी। सही उत्तर जो इसका रहने वाला है ऑप्शन सी उत्तराखंड। सीएम उदीयमान खिलाड़ी योजना जो है ये स्पोर्ट स्कॉलरशिप स्कीम है, जिसमें कि एज ग्रुप 18 to 14 years, 8 से 14 साल के बच्चों को इसमें शामिल किया गया है। For better training and develop the ability of sports, खेल से जुड़ी हुई उनकी एबिलिटीज़ को सुधार करने के लिए, ताकि वो बेहतर खेल सकें और अच्छे कोचेस से उनको ट्रेनिंग दिलाने की बात इसमें कही गई है। अगली स्कीम हम देखते हैं। Which state government has launched Medisep scheme? किस राज्य सरकार ने मेडिसप योजना शुरू की है? Option A Kerala, option B Bihar, option C Rajasthan या ऑप्शन डी उड़ीसा। क्या रहने वाला है इसका सही उत्तर?
Option A Kerala. Medisep scheme की फुल फॉर्म हम देख सकते हैं, medical insurance for state employees and pensioners. जो केरला स्टेट के एम्प्लॉयज़ हैं या पेंशनर्स हैं, सिर्फ उनके लिए स्कीम शुरू की गई है और ये स्टेट लेवल स्कीम है। Which state government launched rural backyard piggery scheme? किस राज्य सरकार ने ग्रामीण पिछवाड़े सुअर पालन योजना शुरू की है? Option A Meghalaya, option B Delhi, C West Bengal और डी बिहार। सही उत्तर रहने वाला है ऑप्शन ए मेघालय। यानी कि अपने घर के पीछे सुअर पालन योजना ये सरकार ने शुरू की गई है और सुअर पालन के लिए सरकार इसमें सहायता भी देगी। Which state government launched earn with learn scheme? सीखने के साथ कमाएं योजना किस राज्य ने प्रारंभ की है? Option A Haryana, B Delhi, C Mizoram और D Tripura. Earn with learn programme जो हमारा रहने वाला है, ऑप्शन डी त्रिपुरा राज्य ने ये शुरू किया है। This scheme will help drop out student to come back to school. Tripura के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो भी मनिक साहा जी हैं। इस स्कीम में क्या कहा गया है कि जिन बच्चों ने अपनी आर्थिक स्थिति के कारण पढ़ाई छोड़ दी है, उनको कहा गया है कि वो वापस आएं, पढ़ाई करें और साथ में पैसे भी कमाएं। Which state और यूटी गवर्नमेंट अनाउंस्ड मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना? किस राज्य की सरकार ने मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, C Jammu Kashmir और ऑप्शन डी यूपी। दिल्ली रहने वाला है इसका सही उत्तर। Started in Delhi. Free sewer connection will provide under this scheme. Benefit 25,000 household located in East Delhi. East Delhi के 25,000 घरों को इसमें कवर किया जाएगा और सीवर कनेक्शन से जोड़ा जाएगा। Who became brand ambassador for Punya Koti Dattu Yojana? Punya Koti Dattu Yojana के ब्रांड एम्बेसडर किन्हें बनाया गया है? Option A Akshay Kumar, option B Kichcha Sudeep, option C Prakash Raj या ऑप्शन डी शाहरुख खान। सही उत्तर है, जैसा कि हम पिक्चर में भी देख पा रहे हैं, किच्चा सुदीप इस प्रश्न का सही उत्तर है। Punyakoti Dattu Yojana is a cattle adoption scheme of Karnataka state, यानी मवेशियों को गोद लेने की ये एक योजना है। Any resident can adopt a cattle after paying ₹11,000। 11,000 रुपये पे करने पर कोई भी जो नागरिक है राज्य का, वो किसी मवेशी को अडॉप्ट कर सकता है। Which state government has started Matrishakti Udyamita scheme? किस राज्य सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, option C Haryana या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश।
क्या सही उत्तर रहने वाला है? Option C Haryana. Women family income less than 5 lakh rupees, अगर 5 लाख रुपए से कम आय है परिवार की तो महिला को एक सॉफ्ट लोन मिल सकता है 5 लाख रुपए तक का। 7% ब्याज दर की मदद होगी महिला विकास निगम की ओर से। Launch by CM Manohar Lal Khattar on International Women's Day 8 of March, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को ये शुरू की गई थी। Aim to encourage women entrepreneurs. Which state government has launched Udyam Kranti Yojana? Udyam Kranti Yojana किस राज्य ने शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, option C Jammu Kashmir and option D Uttar Pradesh. ये योजना शुरू की है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश राज्य ने। Launched by CM Shivraj Singh Chauhan, state government of MP will provide rupees 1 to 50 lakh and 3% subsidy for MSME startups. MSME के स्टार्टअप्स के लिए इसमें 1 से 50 लाख रुपए तक का लोन दिया जाएगा 3% सब्सिडी के साथ। Which state government has started Vidyarath school on wheels? किस राज्य सरकार ने विद्यारथ योजना शुरू की है? ऑप्शन ए है मध्य प्रदेश, बी दिल्ली, सी असम या डी उत्तर प्रदेश। सही उत्तर क्या रहने वाला है? Option C Assam. Project for EWS children aim to provide access unprivileged children to elementary education. Elementary education यानी कि जो बेसिक शिक्षा जो होती है, प्राथमिक शिक्षा, वो EWS students को इससे प्रदान की जाएगी। और CM जो हैं असम के हेमंत बिस्वा जी, उन्होंने इसको शुरू किया है। Which state government has started Annam Ezhutham scheme? किस राज्य सरकार ने एनम एजथम योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, option B Delhi, option C Tamil Nadu या ऑप्शन डी उत्तर प्रदेश। क्या रहने वाला है सही उत्तर? Option C Tamil Nadu. Aim to ensure that all students of class 1, 2, 3 government school can read with comprehension and possess basic arithmetic skills by 2025. ये जो स्टेटमेंट है मैं इसको शॉर्ट में आपको बताती हूँ कि क्लास 1, 2, 3 के जो बच्चे हैं वो गणित की बेसिक स्किल्स जो होती हैं, जोड़ घटा गुणा भाग, इसको सीख लें और रीड विद कॉम्प्रिहेंशन यानी कि वो बिना अटके शब्दों को जोड़कर वो पढ़ना सीख लें। निपुण भारत मिशन जो कार्यक्रम केंद्र सरकार ने चलाया था, बिल्कुल उसी के प्रकार ये भी एक प्रोग्राम है। The scheme is design to address the learning gap due to closure of school during pandemic, यानी पेंडेमिक के दौरान जो एक एजुकेशन गैप आ गया था बच्चों की पढ़ाई में, तो उसको ये भरने का काम भी करेगा।
Which state or UT government has started Swanirbhar Nari scheme? किस राज्य सरकार ने स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की है? Option A Madhya Pradesh, B Assam, C Jammu Kashmir या डी पुदुचेरी। तो ये स्वनिर्भर या नारी योजना जो कि शुरू की है, ये असम राज्य ने इसको शुरू किया है। Hand woven items covered launched by CM Himanta Biswa to encourage indigenous weavers, Assam governor Jagdish Mukhi. यानी जो हाथ से बनाए हुए, जो बुनकर वहाँ पर कार्य करते हैं, हाथ से जो चीज़ें बनाते हैं, उन आइटम्स को इसमें कवर किया जाएगा और इससे बुनकरों को बढ़ावा भी मिलेगा और ये हमारी एक विशिष्ट जो कला है असम की, ये भी उससे सुरक्षित होगी। और असम के जो गवर्नर हैं Jagdish Mukhi. Which state government has started fruit software for farmer scheme? किस राज्य सरकार ने किसान योजनाओं के लिए फ्रूट सॉफ्टवेयर को शुरू किया है? यानी कि किसानों की जो अलग अलग योजनाएं हैं उनको एक सॉफ्टवेयर से जोड़ने का काम ये स्कीम करेगी। Option A Arunachal, B Kerala, C Karnataka और डी यूपी। सही उत्तर रहेगा इसका option C Karnataka. The farmer registration and unified beneficiary information system, ये इसकी फुल फॉर्म रहने वाली है। ये एक सिंगल विंडो सिस्टम है। Farmer can get easy access to registration, यानी कि फार्मर्स को अलग अलग साइट्स पर जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंगल विंडो सिस्टम से हम समझते हैं कि किसी एक ही जगह पे वो अपना रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। और डीबीटी को भी इसमें जोड़ा गया है, यानी कि फार्मर्स को जो बेनिफिट मिलेगा वो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र उनके अकाउंट में उन्हें मिलेगा। कुछ ये अदर इम्पॉर्टेंट स्कीम भी हैं, इन्हें भी आप देख सकते हैं, जैसे उत्तराखंड वात्सल्य योजना, लद्दाख यूनटैप स्कीम, उड़ीसा की सुजल स्कीम, उत्तर प्रदेश की थैला बैंक योजना। तो इनको भी आप देख सकते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चंस कई बार बन जाते हैं। Thank you.